यालेकूम व्ल्कम बक टो माई चैनल कैसे हैं आप सर्में ठीक हो अलम्देलिल्ला जी थो मॉनिंग मॉर्णिंग होचुकी है ब्रेक फास्ट हो चुकी है तो मैंने का आज ते आज और आपको अबी से दिखाती भी चाहिए आज मैंने आपको breakfast ने दिखाना cleaning ने दिखानी आज मैं आपको थुरसा हट के दिखाती हूँ आज मैंने सचा आप से मैं अपने delivery घर करते हूँ डिलीवरी तो आ चुकी है यह है कि वह box is husband के नेम के नेम के हैं तो वही open करते है पार्सल अपने और जो मेरे नेम का पार्सल होत हाँ वह मैंने करना है और वह experience मैं जरूर करती हूँ first time तो यह फिर आया नहीं था तो मैं वरी हो रही थी तो शाम को यह फिर husband ने order किया है तो आज यह afternoon में आ गया है so amazon delivery is very very best और मैंने order किये थे cake ice molds तो वह मुझे shock था मैंने का था चलो देखती हूँ कैसे हैं क्या होता है क यह मेरा first experience होगा तो मैंने कर चैलेंग यह मंगवाती मैं आपको share करती है इसकी वैसे plastic बहुत अच्छी है इसको उपर भी plastic sheet का लेड सा बना हुआ है इस तरह से इसको भी open करके nice होता है लेकि यह है कि इस plastic को यूज करने से पहले मैं एक दफ़ा जरू बाश करूंगी यू तो मुझे बहुत reasonable price पर मिल रहे थे लेकिन यह था कि delivery late हो रही थी लेकि जो फिर मैंने यह मुझे order करना पड़ा तो यह three एक में एक लाइन में three है और एक लाइन में three में six है तो यह मुझे 14 pound का बढ़ पड़ा मीन 14 pound इसके price लगी और यह है कि इसके सारी things साथ में मिल गी है जो कि मैं separate नहीं लेनी पड़ती लेकिन मैं already separate ले चुकी थी खैर यह इसके साथ मिल गी और साथ में sponge भी मिला जो इसको wash करने के लिए बहुत ही helpful साबत होगा तो यह मुझे बहुत अच्छे लगए मैं cover भी कर सकते और मैं यह बनाने हैं और first experience होगा मेरा तो देखते हैं इसकी प्लास्टिक वैसे बहुत अच्छी है इसकी में जो रबर है बहुत सिलिकोन की बनी हुए बहुत अच्छी है और I think this is best best लगा मुझे अभी टाइम हुआ है डिनर का मैंने के चलो मैं आपको दिखा जी थोड़ा सम डिनर अज अर्ली कर रहे हैं और आज जी सैल्मन फ गभी दे साथ तो फीच ली है मैं मने आज पैल में बनाना रही है तो यूज यूज ली मैं हर दफा और में में बनाती हू ता था मैं छय मैंसे साथ चॉले प〜पर बनाना शेयर करती हू लिए क्नियू फाल्ट मैं नहीं लगाया क्योंकि और रwater साल्ट होता है फिश में य ब्लाग पेपर स्प्रेंकल किया इस तरह से अभी तो परिका डाला है एंड रेड चिली सिर्ज डालें मैंने कवर करके पकने रख दिया उसी कोईल में सारी मैं वेजिटेबल्स डाली थी यूनो मैंने कहीं इस तरह से शियर करती हूं कि आप ओमन में जो नहीं बनाना चाहते यह दिल नहीं करता है तो आप स्टॉप इस तरह बना सकते हैं जी तो इसके साथ ही मैं सारी करती है जो पसंद आएगी जी तो मैं आप आई हूं ओपर अपना कुछ ट्रीट्मिंग करने के लिए अपनी स्कीन केर रूटीन आपको दिखाने के लिए तो मैंने का सबसे पहले में तिंग यह याद रखीगा कि फिशल वगहरा यह थ्रैडिंग अपनी स्कीन केर की कुछ कुछ भी आप करने वाले हैं उसे पहले आप कुकिंग कर पारि हो जाया करें ताकर फेशफ एक रहा हमेशा कुकिंग के बात किया करें क्यों के चुले के पास मैं आपusta अनी नहीं होता। आप उस दिन पर यह किया क्रें यह यह हुर्थ झार्डिवक बहुत SHIP cotton प्र tastड़ से शेयर करते हूं डीटेयल से उस दिन मैं आपको शेयर नहीं कर पाई थी डीटेयल से वीट ये मैं स्टिप्स लेती हूं जिसमें 28 अच्छे से इसके स्मूधनस हैं एंड 40 इसमें स्टिप्स मिल जाती हैं बहुत ही इजीली तो मैं ये फार हैड भी करने के लिए यूज कर ल इसके साथ ही मैं अपना आइब्रो बनाने वाला सेट करने वाला बुरूश यूज करती हूं मैं आज आपको डीटेयल में बताती हूं किस तरह से और क्या क्या यूज करती हूं तो ये स्टिप्स इतनी बैर नहीं हैं बहुत अच्छी है इसका मेरा एक्सपीरिंस बहुत अ प्राइकिन टाइम के लिए भी सेव कर लेती होती हूं क्योंकि वह इतना यूज नहीं होता तो ये मिन बहुत ही बैस्ट है बहुत ही बैटर रहता है तो मैं आप करूं कि अपनी फर्स प्लगिंग क्योंकि फेशल करने से पहले हमेशा आप अपनी थ्राइडिम गयरा कर लि अब है अपनी फ्लगिंग कर लोंगी एंड इसके बाद मैं फेशल कौन सा करने वाली हूं आज क्या यूज करने वाली मैं आपको दिखाऊंगी चलो मैंने कहा तो थोड़ा सा मैं प्रोमो दिखा देती हूं मैं क्या करती हूं एक तो मेरे हैंड जो जल गयाने करसम से उसका स्कैज नहीं जाँरा मैं इस तरह करती हूं यह इस तरह लेती हूं मैं इसको प्लगिंग की जहां से बनानी होती है वहां पर मैं रखती हूं जैकर रखता तो और लगता है कि हमारे जो एक्स्ट्रा बाल है प्लकिंग के वो निकल न जाए आई ब्रो के तो इसलिए मैं उसके फोल्ड कर लेती हूं और बहुत एजी कर लेती हूं जी मैं फैसे करने वाली हूं आज जी मेरे पास जो परोडेक्ट्स है स्किन केर की वो है जी आज क्यूकंबर में जी यह है सेंटियर्ज वालों का एंड क्यूकंबर फार और स्किन टाइप्स और इन क्रीम का जो मिक्चर है बना हुआ बहुत मज़े का और इसकी स्मेल की तो क्या ही बात है और मैं आपको थोड़ा सक दिखा देती हूं और मैं यह थोड़ा सक टोड़ा सक बात अब तरह से देमिल क्यूकंबर क्या बिल्कूला की थाpaid इसकी तो विखाए क। इसके बाद इसके जो है ना फार्मूला वह बहुत ही डिफर्ट बना हुआ है और इसमें बिल्कुल रियल मीन क्यूकंबर यूज हुआ हुआ है और यूज है और वैसे सकीन के लिए हुआ है इसके बाद मैं यूज करूंगी सेकर नंबर यूज यूज हई क्यूकंबर टाइप्स यह भी बहुत अच्छा है और यह बूद्स से लिया हुआ है तो अच्छा रहता है बहुत ज्यादा क्योंके हम डिफेंट फेशल यूज करें मेरे स्किन वैसे ना तो ड्राइ है ना तो ऑईली है मेरे स्किन बहुत नॉर्मल है तो इस तरह से जो वो क्रीम है उसके तो से वाइड सा कलर है और तो थोड़ा सा इसके अंदर गरीन कलर आता है और यह बिल्कुछ ज्यादा रनी नह होऊँ होँगी वैसे मेरे स्किन वहाथ है लन्हाइन नॉर्मल है ना तो तो बिल्कुल ड्राइयां और ना यह को बड़ को बात् ze हैं और मेरे स्किन पर यह बैटर रहती में तो कभी को मुझंग अबए प्लीज आप ona लबना उसको कभी भी नकाले ना चोड़ देंश जै चैज़ी रहे कि अपना टाइम फिनिश करके चला जाएगा तो इसके बाद ही यह मेरा स्क्रब है यह भी इसी चीज में क्यूकंबर का है और यह भी बहुत बैस्ट है बहुत बैस्ट है और मेरा तो इसके साथ मैने फर्स टाइम एक दाफा यूज किया तो बहुत अच्छा ज शक्राक नहीं जाए होता है क्याया हốtा है क्या richest कten वरें गर अधिल का क्युब्स तो कर, लगक Candice नहीं सुवश्य, भरें माधा जब माधा कसा है के लुस्ताथ में सुवरा इस प्रॉप्पर जैसे होता है second, यह उस्तरह नहीं है लेकिन बहुत ही प्यारा है जिस तरह होती है उसकी तरह तो मुझे यह बहुत अच्छ लेपार जिप graduate इसको apply करते है नए आए तो जो होते है ईसकया फेस्स जी होती है थैस्स पे जो main points होती है of main points तक यूज जो फिनिश हो जाए और निकल जाए अच्छा एक में बात यह है कि रोज वाटर आपने पानी वाटर नहीं यूज करना स्किन पे जब भी आपने एक क्रीम लगाई है सैकिन लगाने वाले तो रोज वाटर आपने यूज करना उसमें वाटर आपने नॉर्मन वाटर नहीं यूज करें तो ज्यादा बेस्ट है तो इसके बाद फूर्ट तिंग यह है कि मैं यूज करें हूँ आज हाइडरेटिंग it का मास्क यह बहुत्ष नहीं समूत्स भी देता है इंप्रूफ भी करता है और ट्क्षिर भी इसका बहुत अच्छा है यह शीट मैं यह ब्लेक जाये हों अध्य में कने श्यादा ओप हैं और भी तीबब attentive स्के में आफंड लोगान तो एक बोडियमन Nag बहुत यह नाइस एफक्ट आता है जो नो विटमन ए में एपल भी शामल होता है कुछ फूर्ट है वेजिटेबल जिसमें विटमन ए होता है तो यह बहुत ही बैस्ट है तो यह मैं यूज करूंगी तो बहुत यह अच्छा रहेगा एंड हमेशा याद रखिए का कि आप गयरा कुकिम गयरा नहीं करनी होती तो मेरा यह में पॉइंट होता है और मैं ऐसे ही करती हूं तो यह हो गया सब प्लकिंग होगी उसके बाद मेरा फेशल भी हो गया है तो फेशल के बाद मैंने के थोड़ा साब को मास्क शीट दिखा देती हूं इस तरह से आई आइज अंदर तक जिजब हो जाए मैं जाती हूं रेस्ट करने और मेरा आज के तना प्यारा सब लॉग और मैंने अपने स्किन केर रूटीन आप से शेयर की